Namaste friends, मैं Dr. Renuka और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम Warts के बारे में बात करेंगे, मतलब मस्सों के बारे में। इन्हें हम वेरिका वल्गेरिस भी कहते हैं। आज का टॉपिक मस्से, ये कितने तरह के होते हैं, शरीर के कौन-कौन से हिस्से में ये हो जाते हैं, कॉमनली इनका कारण क्या है और इससे हम कैसे बच सकते हैं, बचाव के उपाय क्या हैं, और बिना किसी लेजर ट्रीटमेंट के या बिना कटवाए होम्योपैथिकली नेचुरल वे में हम इनको कैसे ठीक कर सकते हैं, हम आज इन सब पॉइंट्स पे डिस्कस करेंगे, चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
जब हमारे शरीर में ह्यूमन पैपिलोमा वायरस का इन्फेक्शन होता है तो स्किन की सेल्स में आउटग्रोथ हो जाती है, इसे मस्से कहते हैं। यह मस्से हमारे शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकते हैं। ये कॉन्टेजियस होते हैं, मीन्स एक दूसरे में जल्दी फैल जाते हैं, लेकिन इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये कैंसरस नहीं होते हैं। पर हाँ, जब क्लिनिक में पेशेंट मस्सों की कंप्लेन लेके आता है तो साथ में कभी-कभी पेन और इरिटेशन के सिम्टम्स भी देता है। और एक सिम्टम सारे पेशेंट्स लगभग कॉमनली देते हैं कि वो लुक के हिसाब से कॉन्शियस हो जाते हैं इन मस्सों के कारण। अब हम चर्चा करेंगे कि Warts कितने तरह के होते हैं। उसमें नंबर वन Warts होते हैं Common warts. ये हमारे पैर की और हाथ की उंगलियों में हो जाते हैं। ये शेप में थोड़े-थोड़े राउंडेड दिखते हैं और छूने पे ये हार्ड महसूस होते हैं। और इसमें एक बात और होती है कि ये ग्रे कलर के दिखते हैं, नॉर्मल स्किन के कलर से ये ग्रे कलर के दिखते हैं और ये साइज़ में छोटे या बड़े हो सकते हैं। अब हम बात करेंगे Flat warts की। Flat warts मेनली फेस पे होते हैं और पैरों पे होते हैं। शुरू शुरू में ये इतने छोटे होते हैं कि नोटिस नहीं होते, पर धीरे धीरे जब ये बड़े होने लग जाते हैं तो नोटिस होने लग जाते हैं। जब शेविंग के कारण या हेयर रिमूव करने के कारण जो कट लग जाता है उसके कारण ये ज़्यादातर हो जाते हैं। और इनका कलर यदि देखा जाए तो थोड़े थोड़े पिंकिश ब्राउनिश होते हैं। अब हम बात करेंगे Plantar warts की। यह Warts हमारे पैरों के तलुओं में हो जाते हैं और इन Warts में और बाकी Warts में ये डिफरेंस होता है कि जो दूसरे Warts होते हैं वो हमारी स्किन के ऊपर की तरफ आते हैं, पर Plantar warts हमारी स्किन के अंदर डेवलप होते हैं। इसमें बारीक बारीक छेद हो जाते हैं और उसके आसपास की स्किन हार्ड हो जाती है, इसलिए पेशेंट को इसमें चलने में बहुत तकलीफ होती है। नंबर चार पे बात करेंगे Filiform warts की। यह बहुत छोटे आकार के होते हैं। ये स्पेशली हमारी नाक, आँख, मुंह के आसपास देखे गए हैं। और इनके लुक की बात करूं तो ये कुछ ब्रश के ऊपर वाले हिस्से या फिंगर के प्रोजेक्शन जैसे दिखते हैं और इनका कलर हमारे स्किन के कलर जैसा ही होता है। लास्ट में एक और तरह के Warts होते हैं जेनाइटल Warts, जिनको बहुत सीरियसली लेना चाहिए क्योंकि ये मेल और फीमेल के जेनाइटल पार्ट्स के आसपास हो सकते हैं। स्पेशली फीमेल के जेनाइटल पार्ट्स सर्विक्स के आसपास यदि इस तरह के Warts होते हैं इससे फीमेल में सर्वाइकल कैंसर होने का खतरा बढ़ जाता है और आप सभी को पता है इंडिया में सर्वाइकल कैंसर एक बहुत बड़ा खतरा है। क्या Warts को फैलने से रोका जा सकता है? तो अभी तक के हमारे डिस्कशन से आपको यह तो समझ में आ ही गया होगा कि Warts एक कॉन्टेजियस बीमारी है जो वायरस से फैलती है, इसलिए हमको हमारी हाइजीन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। सबसे ज़्यादा Warts का इन्फेक्शन बार्बर के यहाँ इन्फेक्टेड शेविंग रेजर यूज़ करने के कारण या पार्लर्स में अनहाइजीनिक कंडीशन मेंटेन होने के कारण हो जाता है। Warts को बार बार टच नहीं करना चाहिए, उसको खींचना नहीं चाहिए। यदि वो इरिटेट कर रहा है तो उसको आप किसी बैंडेज से कवर कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कौन-कौन सी homeopathic medicine warts के केस में लाभदायक हो सकती हैं। इसमें नंबर वन पे है थूजा ऑक्सीडेंटलिस। जब हमारे शरीर में किसी भी तरह के मस्से कितने भी छोटे या बड़े हो जाते हैं तो थूजा का बहुत अच्छा रोल होता है। थूजा हम तब भी देते हैं जब स्किन बहुत ड्राई हो, उसके साथ बहुत सारे मस्से हो गए हों। और थूजा को देने का तरीका यह है कि आप सुबह पाँच पिल सुबह और पाँच पिल शाम को दे सकते हैं। और थूजा मदर टिंचर को हम एक्सटर्नली हमारे मस्सों पे अप्लाई भी कर सकते हैं। नंबर टू पे मेडिसिन है नाइट्रिक एसिड। यह हम पेशेंट को तब देते हैं जब पेशेंट के मस्से बहुत सेंसिटिव टू टच होते हैं, पेनफुल होते हैं, उनमें इरिटेशन होता है और ज़रा सा टच करने पे इनमें ब्लीडिंग होने लगती है। नंबर तीन पे है डल्कामारा। यह मेडिसिन हम पेशेंट को तब देते हैं जब उसको Flat warts हो जाते हैं, स्पेशली ये Warts चेहरे पर मिलते हैं, तब यह मेडिसिन बहुत कारगर है दोस्तों। इसमें एक मेडिसिन का नाम और आता है कॉस्टिकम। यह मेडिसिन हम पेशेंट को तब देते हैं जब उसके मस्सों का साइज़ बड़ा होता है, स्पेशली वो उंगलियों पे होते हैं, उनका कैरेक्टर देखें तो थोड़े से पेडनकुलेटेड होते हैं, उनमें पेन भी हो सकता है और वो कभी-कभी ब्लीड भी करते हैं। इस सीरीज़ में लास्ट मेडिसिन है एंटीम क्रूड। यह हम पेशेंट को तब देते हैं जब उसको Plantar warts मीन्स पैर के तलुओं में मस्से हो जाते हैं और इन मस्सों के साथ उसको कॉर्न भी मिल सकते हैं। वो गलत तरह के जूते पहनने के कारण या फ्रिक्शन होने के कारण वहाँ Warts और कॉन्स हो सकते हैं और इस तरह के मस्सों में पेशेंट को चलने में बहुत तकलीफ़ होती है और पैर के तलुओं में दर्द होता है, तब यह मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में बताती हूँ, जैसे कि हर तरह के मस्सों पे थूजा लीजिए और साथ में Thuja Q मदर टिंचर को अप्लाई कीजिए। नंबर टू, यदि Flat warts हैं तो डल्कामारा लीजिए और नंबर तीन, यदि Plantar warts हैं जो कॉर्न के साथ हो गए हैं तो आप मेडिसिन लेंगे एंटीम क्रूड। और नंबर चार, यदि बड़े-बड़े Warts हैं और फिंगर्स पे हो रहे हैं, पेडनकुलेटेड है, तो आप लेंगे कॉस्टिकम। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो और आपके मस्सों की तकलीफ़ को हील करने में हेल्प करता हो तो please like, share and subscribe my video, my channel. Thank you.